Learning on tube पे आप सबका स्वागत है। आज इस geography के सीरीज में हम लोग UPSC, bpsc एवं जितने भी स्टेट पीएससी एग्जाम्स होते हैं उन सबसे रिलेटेड geography के क्वेश्चंस पे डील करेंगे और geography सीरीज का ये वीडियो पार्ट 11 होगा और जो भी क्वेश्चंस होंगे इस वीडियो में, चाहे इस वीडियो में हो चाहे जितने भी वीडियोस होते हैं, सभी वीडियोस के क्वेश्चंस स्टैंडर्ड लेवल के होते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा ये वीडियो। जो भी क्वेश्चंस है आपके लिए इम्पोर्टेंट ही होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर मैं ऐसे ही एग्जाम से क्वेश्चंस को छांटती हूँ और वहीं से आपके लिए सबको असेंबल करके लाती हूँ। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो आपको कैसी लगी इस पे कमेंट भी कीजिए और साथ ही अपने दोस्तों से इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और चलते हैं क्वेश्चंस पे। तो वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 401, किस राज्य में नगरीय इकाइयों की संख्या सर्वाधिक है? अर्थात सबसे ज्यादा नगरीय इकाइयां किस राज्य में हैं? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का उत्तर प्रदेश, अर्थात सी। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा नगरीय इकाइयां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 402, किस राज्य में कोई बिना बसे गांव नहीं है? अर्थात कोई भी गांव ऐसा नहीं है जो कि बिना बसे हुए नहीं है, ऐसा किस राज्य में है? तो देखते हैं कौन सा है। तो बिना बसे गांव जो कि नहीं है वह है केरला में। केरला में कोई भी गांव ऐसा नहीं है जो कि बसा हुआ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, भारतीय जनगणना निदेशालय के अनुसार किसी अधिवास को नगरीय अधिवासों की श्रेणी में रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्त आवश्यक नहीं है? अर्थात यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जनगणना निदेशालय के द्वारा जो भी शर्तें रखी गई हैं किसी भी नगरीय अधिवास के लिए, तो उस श्रेणी में रखे जाने के लिए कौन सी शर्त आवश्यक नहीं है? तो इसमें आंसर हो जाएगा कुल जनसंख्या दस हजार से अधिक, ठीक है, अर्थात दस हजार से अधिक की जनसंख्या वाली जो शर्त है यह नगरीय अधिवासों की श्रेणी में रखे जाने के लिए आवश्यक शर्तों में से नहीं है। और बाकी के जो है कुल जनसंख्या पाँच हजार से अधिक, अर्थात पाँच हजार से अधिक होगा तो उस अधिवास को नगरीय अधिवास में रखा जा सकता है। यहाँ पे दस हजार वाली शर्त नहीं है। इसके अलावा जनसंख्या का घनत्व तो 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से अधिक होना चाहिए तथा कुल कार्यशील पुरुष जनसंख्या का 75% से अधिक लोगों का गैर कृषि कार्यों में लगा हुआ होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये सब जो शर्तें हैं यह भारतीय जनगणना निदेशालय के अनुसार निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 404 है, किस नगर की जनसंख्या सर्वाधिक है? सबसे ज्यादा नगर की जनसंख्या अगर देखी जाए तो वह है बृहत मुंबई की, अर्थात मुंबई की जनसंख्या सबसे अधिक है। नेक्स्ट है, विषुव की स्थिति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? विषुव की स्थिति के संदर्भ में यहाँ पे जो ऑप्शंस है उसके अकॉर्डिंग बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है। आंसर इसमें हो जाएगा कि प्रकाश वृत्त इस समय ध्रुवीय वृत्तों, वृत्तों से गुजरता है, तो यह जो है यह विषुव की स्थिति के संदर्भ में सही नहीं है। बाकी जो सही वाले ऑप्शंस है वे है विषुव की स्थिति के संदर्भ में प्रकाश वृत्त सभी अक्षांश रेखाओं को समद्विभाजित करता है, सही है, और प्रकाश वृत्त ध्रुवों से गुजरता है। और नेक्स्ट है, इस स्थिति में पूरे विश्व में दिन और रात बराबर होते हैं। तो ये हो गया विषुव की स्थिति के संदर्भ में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 406, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। अमावस्या के दिन न्यून ज्वार अर्थात नीप टाइड्स होते हैं, ठीक है। और दूसरा कथन कर रहा है पूर्णवासी के समय उच्च ज्वार यानी कि स्प्रिंग टाइड्स होते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है कि कौन से कथन सही है, तो पूर्णमासी अर्थात फुल मूनलाइट के फुल मून नाइट जो रात होती है उसमें कह रहा है कि उच्च ज्वार होते हैं, तो यह कथन तो सही है, लेकिन अमावस्या के दिन जो न्यून ज्वार वाली बात कहा जा रहा है ये सही नहीं है। तो आंसर इसमें से केवल दो हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर है 407। 407 में कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। मिट्टी के लक्षणों पर आधारित चट्टान की प्रकृति का महत्वपूर्ण प्रभाव होता है, अर्थात कोई भी मिट्टी उसी प्रकार की होती है जिस प्रकार की वहाँ की, जिस प्रकार की चट्टान से टूट करके वह बनी हुई होती है। इस अर्थ के, इस सेंटेंस का अगर हम विश्लेषण करें, व्याख्या करें तो यह अर्थ निकलता है कि मिट्टी के लक्षणों पर आधारित चट्टान की प्रकृति का महत्वपूर्ण प्रभाव होता है, बिल्कुल। तो और नेक्स्ट कह रहा है कि एक ही प्रकार की आधारी चट्टानें एक ही प्रकार की मिट्टी को जन्म देती है। तो एक प्रकार की आधारी चट्टानें एक ही प्रकार की मिट्टी को जन्म देती है, यह थोड़ा सा डाउटफुल है, यह सही नहीं होगा, लेकिन इसमें ऑप्शन नंबर ए जो है यह सही है, तो आंसर हो जाएगा ए, केवल एक। नेक्स्ट है, पॉडजोल मिट्टियों में क्षारीय पदार्थों की कमी का प्रमुख कारण क्या है? पॉडजोल मिट्टियों में क्षारीय पदार्थों की कमी का मुख्य कारण जो है कि यहाँ उगने वाली वनस्पति द्वारा इन पदार्थों का संचरण नहीं किया जाना।
ठीक है, यहाँ पर जो वनस्पतियाँ उगती हैं वे इन पदार्थों का जो भी क्षारीय पदार्थ होती है इनका संचरण नहीं कर पाती हैं यहाँ की वनस्पतियाँ। इस प्रकार से यहाँ पर क्षारीय पदार्थों की कमी हो, हो गई है। नेक्स्ट है, लेटर लेटेराइट मिट्टी में जैविक पदार्थ की कमी का प्रमुख कारण क्या है? लेटेराइट प्रकार की मिट्टियों में आमतौर पर जैविक पदार्थों की आ, कमी पाई जाती है, तो इसका कारण क्या है? तो इसमें कारण होता है इसका कि इस प्रकार की मिट्टी में सूक्ष्म जीवों की प्रतिक्रिया जो होती है वह बहुत ही तेजी से होती है और तीव्र गति से होती है। तो आंसर हो जाएगा सूक्ष्म जीवों की तीव्र क्रिया। ठीक है, और यही है कि जैविक पदार्थ की यहाँ पर कमी हो जाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। ताप ह्रास दर ध्रुवीय क्षेत्र की अपेक्षा उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में अधिक ऊंची होती है। ठीक है, आ, ये हमारा ये कथन अगर आ, सही है ये कथन। और नेक्स्ट है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ऊंचाई बढ़ने के साथ वायु दाब में गिरावट की दर भी ध्रुवीय क्षेत्रों से अधिक ऊंची होती है। ठीक है, तो ये कथन जो है ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ऊंचाई बढ़ने के साथ वायु दाब में गिरावट की दर भी ध्रुवीय क्षेत्रों से अधिक ऊंची होती है, यह जो है यह नहीं सही होगा, ये गलत है। तो यहाँ पे केवल एक सही है, तो आंसर हो जाएगा ए, केवल एक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है 411। 411 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय चट्टान नहीं है? आग्नेय चट्टान यहाँ पे एंडेसाइट दिया गया है, ग्रेनाइट दिया गया है, मार्बल दिया गया है, बेसाल्ट दिया गया है। देखा जाए अगर तो आग्नेय चट्टान के ये सारे प्रकार सही हैं, ये सब आग्नेय चट्टान के ही उदाहरण है, लेकिन ये मार्बल जो है अर्थात संगमरमर यह आग्नेय चट्टान नहीं है। तो आंसर हो जाएगा सी मार्बल। नेक्स्ट है, उष्णकटिबंध में स्थित अधिकांश अधिकांश सीमांत अर्थात खुले सागरों से संकरे मार्गों से जुड़े समुद्रों में लवणता सामान्यतया खुले समुद्रों से अधिक क्यों होती है? मतलब खुले सागरों से जो संकरे मार्गों से होकर के जुड़े हुए होते हैं समुद्र, तो वैसे समुद्रों में लवणता खुले समुद्रों से की मात्रा में अधिक क्यों होती है? तो यह पूछा जा रहा है कि इसका कारण क्या है। तो इसका कारण यह है कि स्वच्छ पानी की आपूर्ति का अभाव तथा उच्च वाष्पन दर। अब चूंकि संकरे मार्गों से जुड़े हैं तो यहाँ पे पानी की भी आ, कमी है और यहाँ पे बहता हुआ नहीं है, मतलब कि चलता हुआ चलायमान पानी नहीं है, तो इस प्रकार से यहाँ पे स्वच्छ पानी की आपूर्ति नहीं हो पाती है, जिसके कारण लवणता बढ़ती जाती है और उस पर से यहाँ पर वाष्पन की दर भी काफ़ी तेज़ी से होती है और जिसके कारण नमक यहाँ पे सैचुरेटेड हो जाता है, और जमा रहता है, जिसके कारण यहाँ की लवणता इस समुद्र के पा, पानी में लवणता खुले समुद्रों की अपेक्षा अधिक हो जाती है। और खुले समुद्रों में चूँकि स्वच्छ पानी अनेक नदियों से आकर के मिलता रहता है, इस प्रकार लवणता वहाँ पे थोड़ी सी कम रहती है। नेक्स्ट पे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 413 निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में बड़े मत्स्यन क्षेत्रों का अभाव है, ठीक है, बिल्कुल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में बड़े मत्स्यन क्षेत्रों का अभाव है और इन क्षेत्रों के तटीय भागों के अधिकांश निवासी शाकाहारी हैं। अधिकांश निवासी शाकाहारी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये गलत है, तटीय भागों के अधिकांश निवासी शाकाहारी कहा जा रहा है, शाकाहारी नहीं है। तटीय क्षेत्रों में ऑब्वियसली ये लोग मांसाहारी होंगे क्योंकि मच्छ जो भी जलीय जीव जंतु की बहुलता होती है, आ, मतलब कि इजीली प्राप्य होते हैं, सुलभ होते हैं, इसकी वजह से वहाँ के लोग अधिकांशतः मांसाहारी होते हैं। तो यहाँ पर केवल एक ही सही हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में बड़े मत्स्यन क्षेत्रों का अभाव है, तो यह जो है ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर है 414। 414 में कहा जा रहा है वर्षा की सीमित मात्रा के बावजूद टैगा प्रदेश में काफी सघन वन पाए जाते हैं, क्योंकि इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि टैगा क्षेत्र में है तापमान कम होता है और इसी कारण न्यून तापमान के कारण वर्षा की सीमित मात्रा भी वनों के विकास के लिए काफी रहती है। अब जब तापमान ज्यादा रहती ही नहीं है, रहता ही नहीं है, तो ज्यादा वर्षा की भी आवश्यकता नहीं हो पाती और कम तापमान में भी, कम तापमान की वजह से कम वर्षा में भी यहाँ के वन सरवाइव कर जाते हैं। और यही कारण है कि वर्षा की सीमित मात्रा के बावजूद टैगा प्रदेश में काफी सघन वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 415। पश्चिमी बंगाल में जूट की खेती के संदर्भ में निम्न बिंदुओं पर ध्यान दें। तो जूट की खेती पश्चिमी बंगाल में चूंकि प्रचुरता से की जाती है, तो इसके संदर्भ में कौन-कौन से कथन कहे जा रहे हैं देख लेते हैं। यहाँ की जलवायु जूट की कृषि के लिए अनुकूल है, बिल्कुल सही। यहाँ की जलवायु जूट की कृषि के लिए जो है यह अनुकूल है, तो यह सही हो जाएगा। और नेक्स्ट कह रहा है अन्य फसलें जूट के समान जल जलवायु से संतुलित नहीं है, ऐसा ऐसी बात नहीं है। नेक्स्ट है डेल्टा क्षेत्र की मिट्टी जूट जैसी मृदा की उर्वरता को कम करने वाली फसलों के लिए अनुकूल है। डेल्टा क्षेत्र की मिट्टी जो है, जूट जो होती है वह मृदा की उर्वरता को कम करने वाली होती है, तो इस तरह की फसलों के लिए अनुकूल है। ठीक है, सही है यह भी। और नेक्स्ट कह रहा है केवल इसी राज्य में जूट की खेती संभव है। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है, अन्य राज्यों में भी होती है जूट की खेती। तो यहाँ पे हमारा एक और तीन ही सही है, तो आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, एक और तीन। नेक्स्ट पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर है 416, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। महाराष्ट्र की काली मिट्टी की संरचना रेतीली है। काली मिट्टी की संरचना रेतीली है, यह कहा जा रहा है, यह गलत है। ठीक है, नेक्स्ट है काली मिट्टी कपास की खेती के लिए अनुकूल मिट्टी होती है। यह बिल्कुल ये सर्वविदित है कि काली मिट्टी की जो काली मिट्टी जो होती है वह कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है। तो यहाँ पे दो सही है, एक गलत है, तो आंसर हो जाएगा बी, केवल दो। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 417, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। कह रहा है चावल भारत की सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। ठीक है, चावल भारत की सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है, सही है। यह भारत की सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है, चूँकि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, यहाँ पे वर्षा और पानी की उपलब्धता उपलब्धता की वजह से चावल महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल बन गई है। और भारत चावल के अग्रणी निर्यातक देशों में से एक है। यह तो महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल तो है, लेकिन अग्रणी निर्यातक देश नहीं है भारत चावल का, तो केवल एक सही हो जाएगा, अर्थात ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 418 है, एल्यूमिनियम उद्योग के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो यहाँ पे कौन सा सही नहीं है यह ढूंढना है। तो यह एक भार ह्रास मूलक उद्योग है, सही है ये। इसके लिए विद्युत की बड़ी मात्रा में आवश्यकता होती है, यह भी सही है। और इस धातु को इलेक्ट्रोलिसिस विधि से निकाला जाता है, नहीं, केवल यह गलत है। और इसके बाद यह भी गल, सही है कि अधिकांश एल्यूमिनियम उत्पादक संयंत्र विद्युत स्रोतों के पास स्थापित किए जाते हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि इसमें विद्युत की बहुत बड़ी मात्रा में आवश्यकता होती है और इसीलिए जहाँ पर भी विद्युत स्रोत होते हैं, आ, मतलब कि बड़े ज़्यादा मात्रा में जहाँ पर विद्युत का उत्पादन होता है वैसे संयंत्रों के नज़दीक होते हैं एल्यूमिनियम उत्पादक संयंत्र। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि इसमें गलत को ढूंढने को कहा जा रहा है तो केवल सी गलत है, तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 419, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें।
उच्च तापमान, खुली धूप, समुद्र तल से समुचित ऊंचाई और छाया। उपरोक्त में से कौन सी परिस्थितियां कॉफी की कृषि के लिए आवश्यक है? तो कॉफी की कृषि के लिए आवश्यक परिस्थितियां अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक तो उच्च तापमान और दूसरा छाया। इसको कॉफी की खेती के लिए, कॉफी की फसल के लिए तापमान भी ज़्यादा चाहिए और इसको छाया भी चाहिए, दोनों ही चीज़ों की आवश्यकता है। तो इसलिए एक और चार हो जाएगा सही, लेकिन खुली धूप कॉफ़ी की फसल के लिए उपयुक्त नहीं होती है, तो यह हो जाएगा गलत। और समुद्र तल से समुचित ऊंचाई यह भी आवश्यक नहीं है। तो इस तरह से एक और चार यानी कि सी सही है। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 420 है, किस नगर का समय लंदन के समय के समान होता है? लंदन के समय के समान होता है अल्जीयर्स का। आंसर हो जाएगा बी, अल्जीयर्स। नेक्स्ट है, एशिया में संसार की कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? तो एशिया में संसार की लगभग 55% की जनसंख्या जो है यह एशिया में निवास करती है। केवल एशिया महादेश में 55% जनसंख्या पूरे संसार की निवास करती है और बाकी जो 45% हो गया वो दूसरे अन्य महाद्वीपों में निवास करती है। नेक्स्ट है, समुद्री जल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा, सॉरी एक क्वेश्चन छूट रहा है, क्वेश्चन नंबर 422 है, किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? सबसे ज्यादा किस प्रजाति के लोग पाए जाते हैं? तो आंसर हो जाएगा इसका कॉकेशियन। कॉकेशियन प्रजाति के लोगों की संख्या संसार में सर्वाधिक है। नेक्स्ट है, समुद्री जल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो झटके से लोग इसका जवाब दे देंगे कि आयोडीन होगा, सबसे ज्यादा होगा, या फिर सोडियम भी बता सकते हैं, लेकिन नहीं, समुद्री जल में सबसे अधिक मात्रा में क्लोरीन पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 424, शिवालिक की पश्चिमी सीमा कौन सी है? शिवालिक की पश्चिमी सीमा है पोटवार बेसिन। आंसर हो जाएगा बी, पोटवार बेसिन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 425, हिमालय के किस भाग का पूर्व पश्चिम विस्तार सर्वाधिक है? तो पूर्वी पश्चिम विस्तार नेपाल हिमालय का जो है यह सर्वाधिक है, सबसे ज्यादा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 426, इसमें कह रहा है कौन सी नदी अरावली से निकलती तथा खंभात की खाड़ी में गिरती है? अरावली की, अरावली से निकल करके और खंभात की खाड़ी में गिरने वाली नदी जो है यह है साबरमती। ठीक है, यह अरावली से निकलती है और खंभात की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर है 427, इलायची की पहाड़ियों को और किस नाम से जाना जाता है? इलायची की पहाड़ियों को एक और नाम अगर दिया जा सके तो वह होता है येलागिरी पहाड़ियां। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मिट्टी की ऊपरी परत में जैविक पदार्थ का संचयन पाया जाता है? तो जैविक पदार्थ का संचयन पीट मिट्टी की ऊपरी सतह में जो है जैविक पदार्थ अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, अधिक मात्रा में वर्षा तथा खड़े पानी का न होना किस फसल के लिए आवश्यक परिस्थिति है? मतलब कि वर्षा और खड़े पानी का न होना किस फसल के लिए आवश्यक है? मतलब कि पानी ज़्यादा खेतों में लगा हुआ नहीं होना चाहिए और वर्षा भी ज़्यादा मात्रा में होनी चाहिए, दोनों ही स्थितियां होनी चाहिए। तो यह दोनों स्थितियां चाय की फसल के लिए आवश्यक है। ठीक है, चावल की खेती के लिए भी वर्षा चाहिए, ज़्यादा मात्रा में पानी चाहिए, लेकिन उसके लिए खड़े पानी का होना आवश्यक है। लेकिन चाय की खेती को वर्षा भी चाहिए, लेकिन पानी लगा हुआ नहीं होना चाहिए खेत में। तो यह है सी आंसर हो जाएगा इसका। एंग्लो नूबियन किसकी नस्ल है? एंग्लो नूबियन जो है यह बकरी की नस्ल होती है। बकरी होती है ना, बकरी जो पाला पाली जाती है, वह बकरी की नस्ल है एंग्लो नूबियन। नेक्स्ट है, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार देश में जनसंख्या का घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है? तो भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार देश में जनसंख्या का घनत्व अगर प्रति वर्ग किलोमीटर देखा जाए तो यह है तीन सौ बेरासी। आंसर हो जाएगा सी, तीन सौ बेरासी। दोस्तों जनगणना से संबंधित जो भी आंकड़े हैं ये हमारा 2011 वाला ही संभव है कि चलेगा, क्योंकि कोरोना की वजह से जो इस साल 21 में जो जनगणना होने वाली थी यह नहीं हो पाएगी शायद, अभी तक तो संभावना यही लग रहा है। आप देखते हैं आगे क्या होता है। तो अगर जनगणना नहीं होती है, न्यू न्यू जनगणना, तो हमारे लिए पुराने आंकड़े ही आ, काम के होंगे, इसलिए पुराने आंकड़ों को ही एक बार हमें रिवाइज कर लेना हमारे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और वैसे आगे भी की भी उम्मीद की जानी चाहिए, कर सकते हैं, लेकिन अभी तो संभव भविष्य में ऐसा कुछ नहीं दिख पड़ता है। तो चलिए जो भी है हमारे पास जो डाटा है कम से कम हम उसी को अपडेट रखें। नेक्स्ट है, राज्यों को उनकी जनसंख्या के अनुसार क्रमबद्ध अर्थात घटते क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। तो घटते क्रम में कह रहा है उनकी जनसंख्या के अनुसार राज्यों को क्रमबद्ध करना है उनकी जनसंख्या के अनुसार। तो यहाँ पर जनसंख्या के अनुसार अगर क्रमबद्ध किया जाए तो सबसे पहले तो उत्तर प्रदेश को ले लेंगे, ठीक है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या ऑप्शन के अकॉर्डिंग। मैं मैं ये नहीं कह रही कि उत्तर प्रदेश की ही सबसे ज़्यादा है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे चल रहे हैं। तो नंबर वन हो जाएगा ए, उसके बाद नंबर टू पे हम रखेंगे महाराष्ट्र को, ठीक है, और नंबर थ्री पे हम लोग रखेंगे पश्चिमी बंगाल को, और उसके बाद नंबर फोर पे रखेंगे मध्य प्रदेश को। अर्थात अर्थात हो जाएगा एक चार दो तीन। तो आंसर हो जाएगा डी, यानी कि यूपी, महाराष्ट्र, पश्चिमी बंगाल और मध्य प्रदेश। नेक्स्ट पे चलते हैं, राज्यों को जनसंख्या घनत्व के अनुसार क्रमबद्ध कीजिए। यह घटते क्रम में करना है, यह भी घटते क्रम में करना है। तो सबसे ज़्यादा अगर यहाँ पे देखा जाए घटते क्रम में अगर अरेंज करते हैं तो पहले सबसे बड़ा वाला लिया जाता है, उसके बाद उससे कम, उससे कम, उससे कम और सबसे कम। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो यहाँ पे जनसंख्या को घटते हुए क्रम में, तो यहाँ पे सबसे पहले अगर लिया जाएगा तो वो हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा ये इसका। तो यहाँ पे जनसंख्या घनत्व के अनुसार अगर कहा जाए तो सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व भारत में पश्चिम बंगाल का है। तो नंबर वन पे हम चार को रखेंगे। उसके बाद आ, उसके बाद अगर देखा जाए तो बिहार का है, तो यहाँ पे इस बिहार को हम नंबर टू पे रखेंगे। और थ्री नंबर पे अगर देखा जाए तो केरला हो जाता है थ्री नंबर पे, और लास्टली यूपी को रखा जाएगा। तो यानी कि चार तीन एक दो, तो ये चार तीन एक दो है, बी में आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है चार सौ चौंतीस। राज्यों को लिंग अनुपात अर्थात स्त्रियां अनुपात पुरुष के आधार पर क्रमबद्ध कीजिए। ठीक है, तो मिजोरम का कह रहा है, मिजोरम, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और केरल, ये चार ऑप्शंस दिए गए हैं। इन सभी राज्यों को का लिंगानुपात जो है के आधार पर क्रमबद्ध करना है। तो इसमें सबसे पहले नंबर पर लिंगानुपात की अगर बात की जाए तो सबसे पहले नंबर पर हम रखेंगे इसको उत्तर प्रदेश को, क्योंकि लिंगानुपात ऑप्शन के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश में जितने भी यहाँ पे राज्य के ऑप्शन दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश में सबसे कम है। तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश को नंबर वन पे रखेंगे, ठीक है। उसके बाद मिजोरम को रखेंगे, सेकंड पे मिजोरम को रखेंगे, और थर्ड पोजीशन पे हम लोग हिमाचल प्रदेश को रखते हैं और फोर्थ पोजीशन पे केरला को रखते हैं। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा तीन एक और दो चार, तीन एक दो चार, यानी कि यूपी, मिजोरम, हिमाचल प्रदेश और केरल। तो आंसर हो जाएगा ए तीन एक दो चार। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में साक्षरता सर्वाधिक है? सबसे ज्यादा सर्वाधिक साक्षरता की अगर बात की जाए तो केरल में जो है पूरे भारतवर्ष में सबसे अधिक साक्षरता देखी जाती है। आंसर हो जाएगा सी, केरल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 236, किस क्षेत्र में 2011 की जनगणना के अनुसार लिंग अनुपात सबसे नीचा है? सबसे नीचा लिंगानुपात अगर देखी जाए तो 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा में जो है लिंगानुपात सबसे नीचा है। नेक्स्ट है, हालांकि अब तो बढ़ गई है लेकिन अभी भी स्थिति उतनी ज्यादा सही नहीं हो पाई है। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 437, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित हैं? सुमेलित युग्म है इसमें न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर, न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर नागालैंड, ठीक है, यह सही है, न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर है नागालैंड की, यह सही है। और न्यूनतम लिंग अनुपात दिल्ली, नहीं, दिल्ली में न्यूनतम लिंग अनुपात नहीं है, अभी अभी हरियाणा हमने पढ़ा है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व राजस्थान, यह सही है, ये जनसंख्या घनत्व नहीं, जनसंख्या घनत्व पश्चिम बंगाल में है। और अधिकतम जनसंख्या घनत्व की बात अगर की जाए तो यह दिल्ली में है, यह सही है, अर्थात एक और चार सही है, आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, राज्यों को क्षेत्रफल के आधार पर क्रमबद्ध कीजिए, इसको भी घटते क्रम में करना है क्षेत्रफल के आधार पर। तो देखते हैं सबसे ज्यादा क्षेत्र, सबसे बड़ा क्षेत्रफल के में कौन सा राज्य है? ऑब्वियसली राजस्थान है, नंबर वन पे राजस्थान रखेंगे। नेक्स्ट पे मध्य प्रदेश, ये लगता है एज it is रखना होगा क्योंकि नंबर टू मध्य प्रदेश और थ्री पे महाराष्ट्र है ही और वैसे भी है और फोर पे है ही। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार, ठीक है। क्षेत्रफल के आधार पर घटते हुए क्रम में, मतलब पहले सबसे बड़ा क्षेत्रफल हो गया राजस्थान का, उसके बाद स्थान आता है मध्य प्रदेश का, उसके बाद महाराष्ट्र का और उसके बाद कर्नाटका का, यानी कि एक दो तीन चार, तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, दो स्थानों के बीच समय के अंतर के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी है? कौन सा कारक उत्तरदायी है? दो स्थानों के बीच समय का जो अंतर होगा उसके लिए उत्तरदायी कारक होता है अक्षांश नहीं होता, समुद्र तल से ऊंचाई भी इसके लिए कारक नहीं है। दो स्थानों के बीच समय के अंतर के लिए देशांतर कारक होता है, मेन रीजन देशांतर का ही फर्क होता है समय के फर्क के लिए मेन रिस्पॉन्सिबल। और भूमध्य रेखा से दूरी यह भी नहीं होगा, तो अर्थात आंसर हो जाएगा देशांतर, यानी कि सी, सॉरी केवल तीन, सी में है केवल तीन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थान का समय जीएमटी से आगे होगा? जीएमटी से आगे किस स्थान का समय होगा? वह होगा बगदाद का, ठीक है, आंसर हो जाएगा बी, बगदाद। तो इस तरह से ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसी लगी जरूर इस, इस पे अपने विचार दीजिएगा, आपके विचारों का इंतजार रहेगा। और साथ ही ख़त्म करते हैं इस वीडियो को। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।